आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। मैं हूं मानस पांडे। अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं यूपी पीसीएस के प्रीलिम्स और मेंस की, फिर वो चाहे 2024 हो, 2025 हो या 2026 हो, तो मैं आपको डेली बेसिस पे अब टारगेट दूंगा जब तक 2024 का प्रीलिम्स नहीं हो जाता और फिर तब तक मेंस नहीं हो जाता। तो चलिए आज का टारगेट नंबर आठ मैं आपको देने जा रहा हूँ। जब आप टारगेट एक्सेप्ट करते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि टारगेट एक्सेप्टेड। मान लिया आपसे एक टॉपिक छूट जाता है, जैसे आपसे मान लिया मॉडर्न हिस्ट्री छूट जाता है तो आप पॉलिटी से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपका टारगेट बीच में कहीं छूट जा रहा है तो आप बीच से कहीं भी स्टार्ट करें। देखिए आप टॉपिक स्टार्ट करिए, जैसे मॉडर्न हिस्ट्री का बीच में से कहीं छूटा तो शुरू से मॉडर्न हिस्ट्री स्टार्ट करिए, पॉलिटी का बीच में छूटा तो जो करंट चल रहा है, देखिए पहले हमेशा याद रखिए अगर आपका टारगेट छूटता है, मान लिया बीच में कोई टारगेट छूट गया, छोड़ दीजिए उसको। आज से जो टारगेट है पहले उसे कंप्लीट करिए, फिर बचे समय में पिछला टारगेट कंप्लीट करिए। इस हिसाब से पूरा किया जाता है। जो चल रहा है उसके साथ चलते रहना ज़रूरी है। देखिए अगर आपने आगे का छोड़ दिया तो फिर पीछे का तो छूटेगा ही छूटेगा, इसलिए आगे का जिस दिन आप देखना शुरू करें उसी दिन से देखना शुरू कर दीजिए, ठीक। तो इंडियन पॉलिटी में मैंने आपको बताया था प्रेम्बल और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड था वो तीन वीडियो में था, उन्नीस सौ सैंतालीस तक का पूरा का पूरा आपने देखा होगा। तो अब तक आपने टोटल चार पाँच वीडियो कंप्लीट कर ली होंगी इंडियन पॉलिटी की, मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ, क्योंकि वीडियो नंबर एक से वीडियो नंबर वीडियो नंबर एक में मैंने बताया कि आपको कौन कौन से टॉपिक एम लक्ष्मीकांत के पढ़ने हैं। फिर उन टॉपिक में से सबसे पहले मैंने प्रेम्बल पढ़ाया है, फिर चार वीडियो में मैंने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड कंप्लीट किया है। मेरा पूरा विश्वास है कि आपने उसको कंप्लीट कर लिया होगा, ठीक है ना। आज आपको वीडियो नंबर छः से वीडियो नंबर दस तक कंप्लीट करना है, छः सात आठ नौ दस, मतलब वीडियो नंबर छः में और वीडियो नंबर दस में। वीडियो नंबर दस में है राज्यों का पुनर्गठन, वहाँ तक आपको पूरा रट डालना है। ध्यान से सुनिएगा, अब जब आप पढ़ रहे हैं ना तो सिर्फ पढ़ने के लिए मत पढ़िएगा, कृपया जब भी वीडियो को पढ़ें, वीडियो का जो आपको खुद को समझ में आए वो इम्पोर्टेंट नोट्स ज़रूर बना लिया करिए। देखिए अब ये जो भी टॉपिक है, जैसे इंडियन पॉलिटी आपको पता है कि कंफर्म आता है, paper number two GS UP PACS, paper number two GS में यही सब आएगा, पूरा का पूरा प्योर। ये जो अस्सी वीडियो मैंने बना रखी है यहीं से आएगा, कुछ अलग नहीं आता, ठीक। तो आप इनको मत छोड़िएगा। जैसे आप देखिए संविधान के बारे में पूरा का पूरा चीज़ पूछेगा वो, ठीक है, प्रस्तावना से लेकर के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड तक, ये सब मेंस के सिलेबस में है, ठीक। तो आप वीडियो नंबर छः से वीडियो नंबर दस तक बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, सबसे पहला टारगेट। दूसरा, आज आपको क्या करना है कि पिछला उन्नीस सौ चौरानवे का, याद रखिएगा उन्नीस सौ चौरानवे का एक पेपर देना है। अब आप एक घंटे में ख़त्म कर सकते हैं तो एक घंटे में ख़त्म करिए, लेकिन आपको उन्नीस सौ चौरानवे का एक पेपर देना है TOPPERSCODE से यूपीपीसीएस का। और जब आप पेपर दे लें तो उसको फ्री पीडीएफ पे जाइए, तो फ्री पीडीएफ में आपको दिखेगा उन्नीस सौ चौरानवे का सॉल्व, वहाँ से आप पूरा उसको रिवाइज़ कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब कि आज आपको उन्नीस सौ चौरानवे में पूछे हुए यूपीपीसीएस के सारे प्रश्न पढ़ लेने हैं, अच्छे से पढ़ लेने हैं। तो सबसे पहला टारगेट वीडियो नंबर छः से वीडियो नंबर दस तक। दूसरा टारगेट है क्या, यही वीडियो नंबर छः से वीडियो नंबर दस तक के टॉपिक को आप एम लक्ष्मीकांत से भी पढ़ सकते हैं, मैंने उसी का नोट्स बना रखा है, तो ज़बरदस्ती का एम लक्ष्मीकांत आप पढ़ने लगेंगे तो आपका टाइम बर्बाद होगा। पॉलिटी में आपको कोई एक्स्ट्रा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, मैंने बहुत बढ़िया से बना रखा है नोट्स, ठीक है ना। उसके बाद आ जाइए, जब आप पॉलिटी का ये दो काम कर लेंगे तो फिर आप क्या करेंगे, उन्नीस सौ चौरानवे के यूपी पीसीएस का पेपर आप अटेम्प्ट करेंगे। और जब आप अटेम्प्ट कर लीजिएगा, भले एक घंटे में अटेम्प्ट करिए, लेकिन उसको आज की डेट में अटेम्प्ट करिएगा उन्नीस सौ चौरानवे का पेपर, ठीक है। कहाँ मिलेगा? टॉपर्स कोड पे यूपी पीसीएस वाले को उठाइएगा, उसमें आप देखेंगे कि एक फोल्डर है thirty years previous year question, उसको ओपन कर लीजिए, वहाँ से उसको अटेम्प्ट करिए, ठीक। जब आप अटेम्प्ट कर लें तो टॉपर्स कोड के फ्री मटेरियल पे तीस सालों का प्रश्न है, किसका? तीस सालों का प्रश्न नहीं, मेरे कहने का मतलब उन्नीस सौ चौरानवे का पेपर है यूपी पीसीएस का, ठीक। तीस सालों का प्रश्न अलग है, उन्नीस सौ चौरानवे का पेपर अलग है। उस पेपर को उठा के पूरा पढ़ डालिए, ठीक, सॉल्व कर लीजिए, ताकि जो गलती आपसे अभी टेस्ट देते समय हुई वो आपसे अब ना हो, मतलब वो क्वेश्चन अगर दोबारा एग्जाम में आए तो आप उसको सही ज़रूर कर लेंगे, ठीक। तो ये काम है। अगला काम है कि आपको फरवरी का, फरवरी 2024 का चौथा करंट अफेयर्स अटेम्प्ट करना है आज की डेट में। मैं फिर से बता दूं, अगर आपका कोई टेस्ट छूट जाता है, आपका कोई टारगेट छूट जाता है, तो जिस दिन से आप शुरू करें उसी दिन से स्टार्ट करिए, पिछला छोड़ दीजिए। आज की डेट में देखिए आपको थोड़ा सा ये ज़रूर करना पड़े, इतनी आसानी से नहीं निकलता पीसीएस। मान लिया आपका कल का टारगेट छूट गया, छोड़ दीजिए, आज का पहले पूरा करिए, फिर थोड़ा थोड़ा कल का भी उठाते रहिए। इस तरीके से टारगेट आप अपना अचीव कर सकते हैं और जो पिछला छूटा है सबको कवर कर सकते हैं, ठीक है ना। Okay, thank you so much.